Hello students, this is our first part of class 11th mathematics, our new topic complex number. तो बच्चों ये आप सबके लिए एक नया टॉपिक है कॉम्प्लेक्स नंबर। अभी तक आपने रियल नंबर के बारे में ज़रूर पढ़ा था। किसके बारे में पढ़ा था बच्चों आपने? रियल नंबर के बारे, ठीक है। अब रियल नंबर क्या होते हैं, देखो ये आपको पता था रियल नंबर होते हैं। थोड़ा सा मैं रियल नंबर के बारे में बता देता हूँ। रैशनल प्लस इरेशनल, ये रियल नंबर होते हैं, ठीक है। तो वो हमने कवर कर लिया था रियल नंबर के बारे में, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आप सबको अच्छे से आता भी होगा क्योंकि आपने टेंथ क्लास में फर्स्ट चैप्टर रियल नंबर का था, नाइन्थ में भी है, एट्थ में भी है, तो सिक्स से लेके मतलब फिफ्थ सिक्स से स्टार्ट हो जाते हैं नंबर, ठीक है, अच्छे से, और वो आपने लगभग टेंथ क्लास तक अच्छे से कवर कर लिए होंगे। लेकिन अब आता है एक नया टॉपिक कॉम्प्लेक्स नंबर। तो देखिए पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये प्रॉब्लम जब स्टार्ट हुई नंबर्स के अंदर एक प्रॉब्लम कंसेप्ट आया, वहाँ एक प्रॉब्लम स्टार्ट होती है और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के लिए ये कॉम्प्लेक्स नंबर बनाए गए थे। वो प्रॉब्लम क्या थी देखिए वो डिस्कस करते हैं हम। देखो मान लो x square minus four is equals to zero है, तो यहाँ पे आप x square is equal to four कर देते हो, फोर उधर जाएगा प्लस बन जाएगा, और एक्स की वैल्यू ये अंडर रूट फोर कर दोगे प्लस माइनस के साथ, ठीक है। तो ये ये ध्यान रखना टेंथ क्लास तक बच्चे प्लस माइनस नहीं लगाते, हमें यहाँ लगाना होगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, प्लस माइनस टू आ जाएगा। प्लस माइनस टू क्यों आता है, क्योंकि x square is equal to four है, ठीक है। अब आप एक्स की वैल्यू टू पुट करेंगे यहाँ पे तो टू का स्क्वायर भी फोर बनेगा, माइनस टू पुट करेंगे तो भी फोर बनेगा, ठीक है। तो दोनों वैल्यू, दोनों ही वैल्यू हमारे यहाँ पर सेटिस्फाई करती हैं, इसलिए इसका आंसर मेरा प्लस माइनस टू आता है। बट जब प्रॉब्लम, अच्छा एक क्वेश्चन और लेता है, x square minus five x plus six. Tenth class में ऐसे क्वेश्चन थे, मैं डेफिनेशन आपको बाद में समझाऊंगा जो मैं लिखी हुई है, पहले मैं थोड़ा सा बेसिक डिस्कस कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू माइनस फाइव, सी की वैल्यू सिक्स। तो जब हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाते थे तो फॉर्मूला था minus b plus minus b square minus four a c upon two a, ठीक है। और हमारे पास ये डी की वैल्यू होती थी b square minus four a c, जो यहाँ पे आता था डी, डिस्क्रिमिनेंट, हम इसको डिस्क्रिमिनेंट कहते थे, ठीक है। तो जब यहाँ वैल्यू पुट करेंगे ए बी सी की तो ये हो जाएगा माइनस बी, माइनस बी की वैल्यू कितनी है हमारे पास माइनस फाइव, तो प्लस का फाइव आ जाएगा, प्लस माइनस बी का स्क्वायर करेंगे twenty five minus four, a की वैल्यू कितनी है मेरे पास यहाँ वन, ठीक है, ए की वैल्यू वन हो जाएगी, और ये कितना हो जाएगा फोर ए सी, सी की वैल्यू कितनी यहाँ पे सिक्स है, तो कितना हो जाएगा फाइव प्लस माइनस और अपॉन में टू इंटू ए, ए कितना था वन, तो ये हो जाएगा सिक्स फोर twenty four, twenty five minus one, twenty five minus twenty four one बचेगा यहाँ से, तो ये आ जाएगा टू। तो five plus one upon two, एक बार प्लस के साथ, राइट। ये सिर्फ टेंथ क्लास का, नाइन टेंथ का बेसिक समझा रहा हूँ, और एक five minus one upon two, तो यहाँ से मेरे फैक्टर बन जाते थे।
बट अगर मैं क्वेश्चन लेता हूँ यहाँ से, हम मैं आपको थोड़ी बेसिक सी बात बताऊँ कि d इक्वल टू ज़ीरो और d greater than zero, इन दोनों पे हमारे पास टेंथ क्लास में सॉल्यूशन होता था। इसमें इक्वल इक्वल रियल रूट्स आते थे और इसमें अनइक्वल रियल रूट्स आते थे, ठीक है, दो डिफरेंट रूट्स आते थे। लेकिन जब d लेस देन ज़ीरो होता था तो हम क्या करते थे, नो रियल रूट्स। कुछ याद आया आपको? हम नो रियल रूट्स कह के उसको छोड़ दिया करते हैं, ओके। तो इसको समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल लेता हूँ। जैसे मान लो x square plus x plus two ले लिया आपने, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन और सी की वैल्यू टू। तो ये आप क्या करते थे, एक्स की वैल्यू यानी minus b plus minus b square minus four a c upon में टू ए, ठीक है। तो ऐसे आप कर देते थे आप, ठीक है। तो हो जाएगा minus one plus minus one minus four two जा एट अपॉन में टू। अब वन माइनस एट क्या आया, अंडर रूट के अंदर नेगेटिव आ गया, यानी कि जो डी की वैल्यू थी ना वो माइनस सेवन आ गई, b square minus four a c. तो हम यहाँ क्या करते थे, नो रियल रूट्स, ठीक है। इस चीज़ को ही हमें समझना है। यही आपने अब जो हमारा टॉपिक चलेगा, ये पूरा टॉपिक यही चलेगा कि जब रूट के अंदर हमारे पास कोई भी पॉजिटिव वैल्यू आती थी उसको हम सिंप्लीफाई कर लेते थे, ठीक है। बट जब रूट के अंदर नेगेटिव वैल्यू आ जाती उसको हम टेंथ क्लास में वहीं पर छोड़ दिया करते। तो अब हमें उसी चीज़ को डिस्कस करना है यहाँ पे, ओके। तो अब मैं क्या करूँगा बच्चों, यहाँ से एक, एक एग्जांपल लेता हूँ। देखो अंडर रूट फोर ये टू होता था, ठीक है। अब क्वेश्चन आ जाता है रूट सिक्स, तो इसको मैं लिख सकता हूँ root two into root three, जो सिंप्लीफाई नहीं होता। ऐसे ही अगर आपके पास माइनस फोर आ जाता है तो इसको मैं क्या करूँगा, माइनस वन अलग करके और रूट फोर अलग कर दिया, ठीक है। बात तो एक ही है, थ्री टू या सिक्स रूट के अंदर अंदर वाली चीज़ें मल्टीप्लाई हो जाया करती है, ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही रूट के अंदर अंदर मल्टीप्लाई करके ये मेरा माइनस फोर बन जाएगा। तो माइनस रूट फोर को मैंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, तो रूट फोर को तो मेरा आंसर आ गया टू, ठीक है। बट हमारे पास जो रूट माइनस वन है ना, इसको हमने रिप्रेजेंट किया एक नए लेटर से और इसको बोलते हैं आयोटा, आई ओ टी ए। क्या बोलते हैं बच्चों इसको, आयोटा बोलते हैं, और इसका सिंबल है स्मॉल आई, ठीक है। और ये हमारे पास एक इमेजनरी यूनिट होती है, ध्यान रखना, इमेजनरी यूनिट। ये सिर्फ हमने माना हुआ है, ये एग्जैक्ट एग्जिस्टेंस नहीं होती। जैसे मान लो टू है, अब टू हमारे पास एक रियल यूनिट है, जैसे मान लो टू लेंथ हो गई या टू ग्लास ऑफ वाटर हो गया या फिर हमारे पास टू पेन हो गए, ठीक है। तो ये हमारे पास एक रियल यूनिट होती है two three four five. But iota हमारी क्या होगी, एक इमेजनरी यूनिट होगी। इमेजनरी यूनिट से ही नेक्स्ट कंसेप्ट आएगा इमेजनरी नंबर, ठीक है। तो अभी हम हमने कॉम्प्लेक्स नंबर के फॉर्मेट में एक चीज़ ये जानी है क्या, कि वो देखो अब हमें इस डेफिनेशन को बताता हूँ। ये चीज़ आपने अभी तक समझी, जो मैंने आपको समझाया है वो अब आपको डेफिनेशन क्लियर हो जाएगी। अगर मैं पहले आपको बताता डेफिनेशन तो आपको शायद रटी रटाई डेफिनेशन लगती है, वो समझ में नहीं आती। The mathematical needs to have solution for negative discriminant. देखो डिस्क्रिमिनेंट की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है बच्चों? डिस्क्रिमिनेंट। तो जैसे नेगेटिव आया, डी की वैल्यू माइनस का रूट सेवन आई थी, तो इसलिए हमने क्या कहा, नेगेटिव डिस्क्रिमिनेंट का भी एक सॉल्यूशन चाहिए मैथ्स को, ठीक है। तो उस सॉल्यूशन को बनाने के लिए let us to extend the real number. Real number पे आके हमारे सारे नंबर्स ख़त्म हो जाते थे। टेंथ क्लास में रियल नंबर से ऊपर कोई नंबर नहीं होते, ठीक है। रियल नंबर सबसे ऊपर होता है, उसके दो पार्ट होते हैं, कौन कौन से, एक तो हमारे पास रैशनल नंबर होता है, एक इरेशनल नंबर होता है। तो सबसे बड़ा कौन होता है? रियल नंबर। तो कह रहा है रियल नंबर को हमने एक्सटेंड किया हमारे नंबर सिस्टम के अंदर, ठीक है, और एक नई kind of new kind of numbers, एक नया, एक नया तरीका हमने नंबर्स का और पढ़ने जा रहे हैं, और वो क्या लिखा हुआ है, and that is called complex number. तो ये जो टर्म, ये जो हमारे पास नई काइंड I है किसकी, नंबर्स की, रियल नंबर के अलावा कौन से नंबर्स की, डिस्क्रि-, नेगेटिव डिस्क्रिमिनेंट को सोल्व करने की। ध्यान रखना, कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में कोई डिस्कस करता तो आप बेसिक से बताएंगे कि, अ, रियल नंबर तक हम पढ़ चुके थे, ठीक है, लेकिन रियल नंबर को एक्सटेंड करना है, क्यों? क्योंकि डिस्क्रिमिनेंट हमारा तीन तरह के सॉल्यूशन आते थे टेंथ क्लास में, greater than zero, equal zero, less than zero, ठीक है। तो इक्वल और ग्रेटर देन तो हमारे पास सॉल्यूशन मिल जाते थे, बट लेस देन जीरो हम उसको छोड़ देते थे वहाँ पे, ठीक है। तो उसी चीज़ को मैंने एक्सटेंड करना है, और उसी चीज़ को एक्सटेंड करने के लिए हमने क्या बनाए, एक नया नाम दिया इसको हमने कॉम्प्लेक्स नंबर। और जो नेगेटिव में माइनस वन आता है, जैसे मान लो नेगेटिव में आ गया माइनस सेवन, तो इसको लिखेंगे रूट सेवन, तो एज it is आ जाएगा। इस नेगेटिव का हम बोल देंगे आयोटा, ठीक है। तो रूट सेवन की वैल्यू जो भी होती है वो हमारे पास रियल नंबर में आ जाती है, जो कि इरेशनल नंबर होता है, लेकिन होता रियल नंबर है। तो रियल नंबर के अंदर हमारे पास आयोटा आ जाता है, और इसको हम क्या कहते हैं, आयोटा को इमेजनरी नंबर। अब आपको थोड़ा सा आयोटा के बारे में समझा देता हूँ कि आयोटा की डिटेल्स में कैसे कैसे क्या क्या करना है आपने, ठीक है। तो बच्चों अभी हमारे पास ये क्वेश्चन है रूट फोर, तो रूट फोर को मैं क्या आंसर देता हूँ, टू देता हूँ। माइनस का रूट फोर आता है तो इसको मैं लिखूंगा root four into under root minus one, तो ये रूट फोर कितना हो जाएगा टू, और अंडर रूट माइनस वन को मैंने क्या माना था, आयोटा माना था, ठीक है, टू आयोटा बन जाएगा। तो अब डायरेक्ट करेंगे हम इसको, मैं अलग अलग नहीं करूँगा, ठीक है। रूट नाइन कितना हो जाएगा थ्री, रूट माइनस नाइन कितना हो जाएगा, नाइन का हो जाएगा थ्री, और माइनस का रूट क्या हो जाएगा आयोटा। ऐसे आप लोग इसको समझेंगे। तो ये कितना हो जाएगा रूट फोर, तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास रूट फोर, तो ये हो जाएगा टू आयोटा, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा हमारे पास रूट माइनस नाइन कितना हो जाएगा थ्री आयोटा, तो थ्री टू जा सिक्स आयोटा स्क्वायर, तो सिक्स आयोटा स्क्वायर आ गया हमारे पास। अब हमें क्या करना है सिक्स आयोटा स्क्वायर को, अब देखो मान लो ये इस चीज़ को हम समझें minus one into minus one, इसी की बात कर रहा है, ठीक है। तो जब भी हमारे पास क्या होता है, किसी चीज़ का स्क्वायर बनता है, तो अब मेरे पास जैसे बताया था ना आपको स्क्वायर बन जाता है, तो ये हो जाएगा माइनस वन, ये रूट ये ऐसे बन जाएगा रूट माइनस वन का स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। तो अब ये ये यहाँ से क्या बनेगा, इसको हम बना लेंगे माइनस वन की power one by two, root one by two होता है, और उसकी पावर कितनी है टू, टू से टू कैंसिल, तो रिजल्ट कितना आया माइनस वन। तो मैं कुछ आपको ये चीज़ ये याद करवाने वाला हूँ, उनको आप डायरेक्ट याद रख लेना, मैं इनको मैं समझा देता हूँ ब्रीफली और आप याद रखेंगे। आयोटा की value under root minus one, यानी जहाँ पे भी रूट माइनस वन आएगा वहाँ मुझे आयोटा लिखना है। आप माइन आप आंसर को, किसी भी आंसर को माइनस रूट के फॉर्मेट में नहीं छोड़ेंगे, ये बात आप लिख लो। क्या लिख लो कि किसी भी आंसर को नेगेटिव रूट के फॉर्मेट में नहीं छोड़ना। आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन अभी भी प्रूव किया है हमने। आयोटा क्यूब, <clears throat> iota cube क्या होता है, आयोटा स्क्वायर इंटू आयोटा कर लूँ इसको, और आयोटा स्क्वायर कितना होता है माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस का आयोटा हो जाएगा। तो आयोटा क्यूब की वैल्यू आप याद रखेंगे, आयोटा क्यूब की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस आयोटा, ठीक है। अब आती है टर्न आयोटा की पावर फोर, तो आयोटा की पावर फोर क्या बन जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा iota square into iota square, दो बार लिख लूँ। आयोटा स्क्वायर क्या था माइनस वन, आयोटा स्क्वायर क्या था माइनस वन, और माइनस माइनस प्लस वन, तो iota raise to power four is equals to plus one. अब मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप ये चार वैल्यू को अच्छे से नोट कर लो अपनी नोटबुक के अंदर, और इन चारों को याद कर लो आप कौन कौन सी वैल्यू है हमारे पास। आयोटा की वैल्यू रूट माइनस वन, यानी मैं ये कह रहा हूँ कि जब भी क्वेश्चन के अंदर कहीं पर भी आप रुक जाते हो और आंसर में आता है रूट माइनस वन, तो आप उसको आयोटा के फॉर्मेट में लिखोगे, ठीक है। आयोटा स्क्वायर कहीं पर लिखा हुआ जाता है तो माइनस वन लिखोगे उसको। तो बच्चों मेरे पास आयोटा क्यूब जब भी आएगा उसको मैं माइनस आयोटा लिखूंगा, आयोटा फोर जब भी लिखा हुआ है उसको वन लिखूंगा, ठीक है। तो ये चार वैल्यू मुझे याद रखनी है। इसके अलावा अगर आपसे कोई वैल्यू पूछ लेता तो आप क्या करेंगे, ये उसने आपसे पूछ लिया तो इसको ब्रेक कर दूं, iota four into iota two, क्योंकि बेस में पावर ऐड होती है। तो आपको क्या करना है, कोशिश करना है फोर के टर्म्स में ब्रेक करना है। अगर चार तक आती है तो मुझे याद है चारों वैल्यू, लेकिन अगर चार से बड़ी, फोर से बड़ी पावर आ जाती है तो मैं क्या करूँगा, उसको ब्रेक करूँगा। तो आयोटा फोर कितना हो गया वन, और आयोटा स्क्वायर कितना हो गया माइनस वन, तो माइनस वन आंसर आ गया, ठीक है। अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस हैं फर्स्ट एक्सरसाइज में, देखो मैं आपको फर्स्ट एक्सरसाइज बता देता हूँ उसमें किस किस तरह के क्वेश्चंस हैं। देखो मान लो अगर क्वेश्चन आया रूट माइनस का nine into under root minus one twenty one, ये मैं एलिमेंट्स एक्सरसाइज फाइव पॉइंट वन के क्वेश्चंस बता रहा हूँ, ठीक है, जो आपको कवर करनी है। तो ये कितना हो जाएगा थ्री आयोटा, डायरेक्ट करूँगा मैं, ये हो जाएगा मेरा इलेवन आयोटा, इलेवन थ्री जा thirty three, iota square, iota square कितना होता है माइनस वन, तो माइनस का थर्टी थ्री। तो इस तरह मेरे क्वेश्चन बन जाएंगे। अगर आपके पास पावर वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, ठीक है, आयोटा की पावर्स, आयोटा की पावर्स आ गया मेरे पास फिफ्टी सेवन, तो कैसे सिंप्लीफाई करूँगा, 57 को 4 से डिवाइड कर लो, फोर वन जा फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन, कैंसिल। तो आयोटा की पावर 4 लिखो, ये वाली, उसकी पावर 14 बनाओ, ठीक है, और रिमाइंडर, सॉरी 1 आएगा रिमाइंडर, और इनटू में रिमाइंडर जो आएगा वो यहाँ लिख दो, ठीक है। तो आयोटा की पावर 4 क्या होता है 1, 1 की पावर 14 क्या होता है 1, और 1 इंटू आयोटा, तो ये मेरा क्या बन जाएगा, आयोटा बन जाएगा। तो आयोटा की पावर 57 क्या आएगा, आयोटा। तो आपको ये आंसर लिखना है, इन, इन्हीं को, इन्हीं को आपको कवर करते हुए चलना है, ठीक है। अगर क्वेश्चन आ जाता है मेरे पास 1 अपॉन आयोटा की पावर 57, ठीक है, या फिर आ जाता है आयोटा की पावर माइनस फिफ्टी सेवन, तो ये वाला और ये वाला दोनों सेम है। अगर नेगेटिव में आता है तो मैं क्या लिख लूँगा, 1 अपॉन आयोटा की पावर 57, राइट। अब मेरे पास रिजल्ट क्या आ गया, आयोटा की पावर 57 है, इसको मैंने सिंप्लीफाई करके रिजल्ट क्या बनाया था, आयोटा बनाया था। तो 1 अपॉन आयोटा का सिंप्लीफाई करूँगा, इसको रैशनलाइज कर देता हूँ, कर दिया, तो ऊपर कितना आ गया आयोटा, और नीचे कितना आ जाएगा आयोटा स्क्वायर, तो ये हो जाएगा आयोटा अपॉन आयोटा स्क्वायर क्या होता है माइनस वन, तो रिजल्ट कितना बन जाएगा मेरा माइनस वन, ठीक है। <clears throat> Sorry, हाँ ऐसे कर लो। देखिए आप ये याद रखना कि डिनोमिनेटर में कभी भी आयोटा नहीं होना चाहिए। अगर डिनोमिनेटर में आयोटा आ जाता है तो मैं क्या कर देता हूँ, उसको रैशनलाइज कर देता हूँ, यानी मल्टीप्लाई डिवाइड कर देता हूँ आयोटा से। ओके, तो इस तरह के क्वेश्चन जब भी आपके पास आते हैं आप उनको ईजिली कवर कर सकते हो। एक क्वेश्चन है हमारे पास सेकंड का fourth part, one plus iota square plus iota four plus iota six. अब वन तो one, iota square minus one, iota four one, और आयोटा सिक्स मेरा रिजल्ट क्या आया था, आयोटा सिक्स आया था माइनस वन, तो ये कैंसिल हो जाएगा, कितना आंसर आ जाएगा जीरो, ठीक है। एक क्वेश्चन आप ये वाला फॉर्मेट याद रखेंगे, iota raise to power four n, अगर मैं कहूँ वन होता है तो आपको याद रखना पड़ेगा। कैसे, इसको मैं लिख लूँ आयोटा की पावर फोर और उसकी पावर एन, तो आयोटा की पावर फोर कितना होता है वन, तो ये क्या बन जाएगा वन की पावर एन, और वन की पावर एन क्या होता है वन। तो आयोटा का फोर मल्टीपल, आयोटा की पावर में फोर के मल्टीपल कुछ भी आ जाएं, ठीक है, आपको क्या रखना है उनको वन रखना अगर फोर के मल्टीपल में। अगर एक क्वेश्चन आ जाता है आयोटा की power four n plus one, तो इसको ब्रेक कर दो आप, कैसे, आयोटा की power four n into iota की पावर वन, तो आयोटा की power base same power add हो जाती है, तो हमने इसको अलग अलग कर दिया प्लस वाले को। तो आयोटा की पावर फोर एन है तो ये तो क्या बन जाएगा मेरा वन, कि फोर के मल्टी फोर के टर्म्स में है, और ये इंटू में आयोटा, तो रिजल्ट कितना आ जाएगा मेरा आयोटा आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मैं ये वाले क्वेश्चंस कर सकता हूँ। अब देखो बच्चों, बारी आती है मेरे पास कॉम्प्लेक्स नंबर की। जब मैं बताना भूल गया, ध्यान नहीं रहा। देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर की जो एग्जैक्ट डेफिनेशन है ना, कॉम्प्लेक्स नंबर की जो एग्जैक्ट डेफिनेशन है वो ये होती है मेरे पास ए प्लस आयोटा बी, ठीक है, ए प्लस आयोटा बी।
ए मेरे पास क्या होगा, रियल नंबर होगा, और बी मेरे पास क्या होगा, इमेजनरी नंबर। बी नहीं है पूरा पार्ट, तो यानी real plus imaginary is equal to complex number, और इसको हम डिनोट करते हैं जेड से, ठीक है। कॉम्प्लेक्स नंबर को जेड से सी से डिनोट करते हैं। किससे करते हैं, सी से। काफ़ी क्वेश्चन में जेड ले रखा होता है, कोई बात नहीं, लेकिन हमें इसको जो जनरल रिप्रेजेंटेशन इसकी कॉम्प्लेक्स नंबर की वो हमारी क्या होती है, सी होती है। इसे रियल नंबर की हमारे पास आर आर होती है, ठीक है। तो real number plus imaginary number is equals to complex number, यानी कि ए प्लस आयोटा बी। ए क्या होगा रियल और बी क्या होगा इमेजनरी पार्ट। ये पार्ट है, ये पूरा इमेजनरी पार्ट है और ये रियल पार्ट है, तो real plus imaginary complex number, ऐसे आपने कवर करना है इसको, ठीक है बच्चों। देखो अब ये मेरे पास जो क्वेश्चन बनते हैं, एक क्वेश्चन है, एग्जाम्पल है, ये कह रहा है show that iota raise to power ten plus iota raise to power twenty plus iota raise to power thirty is a real number. इसको रियल नंबर प्रूव करना है आपने, ठीक है। तो इसको रियल नंबर कैसे प्रूव करना है, iota raise to power ten को सिंप्लीफाई करूँगा तो iota raise to power ten, ten को डिवाइड करूँगा फोर से, फोर टू जा एट, टू बचेगा, तो आयोटा की पावर फोर, उसकी पावर टू, फोर टू जा एट और इसके अलग हो गया। जब ट्वेंटी की बात आएगी तो आयोटा की पावर फोर और फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी, और जब थर्टी बनेगा तो iota raise to power four यहाँ हो जाएगा सेवन, तो यहाँ इसकी पावर सेवन कर लूँगा तो सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, अट्ठाईस हो जाएगा, और टू को यहाँ अलग कर लो तो आयोटा फोर क्या हो जाएगा वन, वन का स्क्वायर वन और iota square minus one, iota four one, one raise to power five one, iota four one, one raise to power seven one, iota square minus one, तो ये हो जाएगा माइनस का वन, ठीक है। और इधर से कितना आया, ये प्लस का वन माइनस वन, ये कैंसिल, तो रिजल्ट कितना आ जाएगा बच्चों, यहाँ से माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। और माइनस वन क्या होता है हमारा रियल नंबर होता है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को हम प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। एक थर्ड का फर्स्ट क्वेश्चन मैं करवा देता हूँ आपको, जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है एक्सरसाइज का, उसका फर्स्ट पार्ट करवा देते हैं। तो इसी इसी पैटर्न पे, इसी के अकॉर्डिंग आप क्वेश्चन करते चलेंगे। Exercise five point one question number third का फर्स्ट पार्ट, यह इवेलुएट करना है, इवेलुएट the following. और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, iota raise to power nineteen plus one upon iota इसके होल पावर ट्वेंटी फाइव और इसका होल स्क्वायर, ठीक है। तो अब हम इसको कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, पहले तो मैं करूँगा iota raise to power nineteen को सिंप्लीफाई, तो नाइनटीन को डिवाइड करूँगा फोर से, फोर फोर जा सिक्सटीन, थ्री बचेगा। तो ये क्या लिखूँगा, iota raise to power four, ठीक है, उसकी पावर ये फोर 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 जा सिक्सटीन, और ये थ्री को अलग कर लो तो आयोटा फोर वन, वन के power four one, iota cube कितना होता है माइनस का आयोटा, तो ये हो जाएगा माइनस का आयोटा, ठीक है। अब वन की पावर ट्वेंटी फाइव तो वन होता है, आयोटा की पावर ट्वेंटी फाइव क्या होता है, ट्वेंटी फाइव को फोर से डिवाइड करो, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, वन बचेगा, तो ये हो जाएगा आयोटा की पावर फोर, इसकी power six, six four twenty four into iota की पावर वन, तो ये हो जाएगा one, one raise to power six one, तो क्या बचेगा आयोटा, और इसका स्क्वायर है, राइट। तो ये हो जाएगा मेरे पास एलसीएम ले लो इसका, एलसीएम कितना है आयोटा, आयोटा किससे करेंगे तो माइनस आयोटा स्क्वायर हो जाएगा और ये प्लस का वन हो जाएगा। आयोटा स्क्वायर क्या होता है minus one minus minus plus one plus one upon iota, और इसकी पावर कितनी है टू है। अब ये कितना हो जाएगा वन और वन टू, तो एक बार तो टू का स्क्वायर हो जाएगा और नीचे कितना हो जाएगा आयोटा का स्क्वायर, टू स्क्वायर कितना four, iota square minus one, तो रिजल्ट कितना है मेरे पास माइनस का फोर आ जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा आंसर था। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो जब भी कोई इस तरह का क्वेश्चन आता है, पावर वाला क्वेश्चन आएगा, तो हम क्या करेंगे, इसको पहले इसकी पावर्स ओपन कर लेंगे और उसके बाद इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था हमारे पास। अब देखो एक चीज़ और कि जैसे मान लो क्वेश्चन में आ जाए आपके पास x plus iota y is equal to two plus three iota, और कहेगा फाइंड एक्स एंड वाई, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। तो वो कहेगा फाइंड एक्स एंड वाई, तो इसको हम बोलते हैं बच्चों compare real and imaginary part, इसको ऐसे सिंप्लीफाई करते हैं, compare real and imaginary part. तो यहाँ पे रियल पार्ट कितना है एक्स, इधर रियल पार्ट कितना है टू, तो x is equals to two बन जाएगा, ठीक है। इधर इमेजनरी, जब इमेजनरी पार्ट को हम कंपेयर करेंगे तो आयोटा को कंपेयर नहीं करते, आयोटा के साथ वाले को कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है वाई, इधर कितना है थ्री, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री। तो जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है जिसमें एक्स और वाई की ए बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी होती है, तो जैसे हम इसको एक फोर्थ के फर्स्ट क्वेश्चन से एग्जांपल से कवर करते हैं, और क्वेश्चन है four x plus iota three x minus y is equal to three minus iota six, ठीक है। तो फोर एक्स को कंपेयर करेंगे थ्री से, तो four x is equals to three, x की वैल्यू थ्री अपॉन फोर, ठीक है। और ये हो जाएगा three x minus y is equal to minus का सिक्स कंपेयर करेंगे तो, तो एक्स की वैल्यू कितनी है three by four minus y is equal to minus six, three three ज़ा नाइन, तो nine upon four minus y is equal to minus six, ये हो जाएगा माइनस वाई, इसको उधर सेंड कर दो तो माइनस सिक्स और माइनस का नाइन अपॉन फोर, तो हो जाएगा माइनस का वाई, तो एलसीएम कितना आया फोर, तो माइनस का चौबीस माइनस का नाइन माइनस वाई, माइनस का थर्टी थ्री अपॉन फोर, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, कैंसिल। तो y की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, थर्टी थ्री अपॉन फोर, और x की वैल्यू थ्री अपॉन फोर। एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मतलब x की वैल्यू कैसे आई कंपेयर करके, y की वैल्यू कैसे आई कंपेयर करके, x की वैल्यू यहाँ पुट कर दी। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है आप रियल और इमेजिनरी पार्ट को कंपेयर कर लेंगे। एक क्वेश्चन है इसका सेकंड पार्ट, उसमें मेंशन है थ्री वाई माइनस टू, ठीक है, और उसके बाद है plus iota seven minus two x is equal to zero. अब यहाँ जीरो दिया हुआ है तो इसको लिख लो जीरो प्लस जीरो आयोटा। ध्यान रखना जीरो भी हमारा, जीरो हमारा एक कॉम्प्लेक्स नंबर भी होता है और जीरो हमारा रियल नंबर भी होता है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स नंबर कैसे, जीरो को मैं जीरो प्लस जीरो आयोटा लिख सकता हूँ, और जीरो अगर एक सिंपल जीरो है तो वो हमारा वैसे रियल नंबर होता है, ठीक है। तो ध्यान रखना zero is both real and complex, दोनों की फॉर्मेट में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं। और जब कंपेयर करेंगे तो इसको हम इससे कंपेयर करेंगे, कितना हो जाएगा, three y minus two is equal to zero, तो y की वैल्यू की टू उधर चला जाएगा, टू अपॉन थ्री हो जाएगा, ठीक है। जब इससे कंपेयर करेंगे हम तो हो जाएगा सेवन माइनस टू एक्स, तो ये मेरे पास था seven minus two x zero था, तो मैं इस सेवन को उधर भेज दूंगा, माइनस सेवन हो जाएगा, माइनस से minus cancel, two x is equal to seven, x की वैल्यू सेवन बाई टू आ जाएगी, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, थर्ड का सेकंड पार्ट एक्सरसाइज का वो क्वेश्चन लेके चलता हूँ, और वो ये है iota raise to power five ninety two, five ninety, five eighty eight, five eighty six, five eighty four, ठीक है। नीचे ऐसे ये similarly five eighty two, five eighty, five seventy eight, five seventy six, five seventy four. ऊपर से जो सबसे कम पावर है वो है फाइव एट्टी फोर। कॉमन ले लेंगे, कॉमन का मतलब क्या होता है, डिवाइड करना। तो फाइव नाइन्टी टू है, फाइव नाइन्टी टू को फाइव एट्टी फोर से डिवाइड करूँगा यहाँ पे, तो बेस सेम पावर सब्ट्रैक्ट हो जाएंगी, तो फाइव नाइन्टी टू में से एट्टी फोर माइनस करूँगा तो कितना हो जाएगा, एट आएगा, ठीक है। सिमिलरली नाइन्टी में से एट्टी फोर माइनस करूँगा सिक्स, एट्टी एट में से एट्टी फोर माइनस करूँगा फोर, एट्टी सिक्स में से एट्टी फोर माइनस करूँगा टू, और ये एज it is one, ठीक है। ऐसे सबसे कम पावर कितना है, फाइव सेवेंटी फोर, बाहर आ जाएगा, यहाँ कितना बचेगा एट, यहाँ पे सिक्स, फाइव सेवेंटी एट है, फोर चला गया, फोर बचेगा, सेवेंटी सिक्स है, टू और वन, और ये पूरा का पूरा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वही करना आपने, बेस सेम पावर सब्ट्रैक्ट कर दो, तो five eighty four minus five seventy four, तो iota raise to power ten आ जाएगा। और iota raise to power ten कैसे करेंगे, iota raise to power four, four two जा एट और इंटू में टू, कैसे करते हैं, डिवाइड करके, फोर टू जा एट और रिमाइंडर टू, तो फोर की पावर टू तो आयोटा फोर आ जाएगा, फोर की पावर टू, और जो लास्ट में बचेगा वो रिमाइंडर वाला अलग से आ जाएगा, ठीक है। ये पैटर्न होता है आयोटा की पावर्स वाला। तो आयोटा फोर वन, वन का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन, और आयोटा स्क्वायर माइनस का वन। तो ये बच्चों फाइव पॉइंट वन हो चुकी है हमारी, ठीक है। अब आपको प्रैक्टिस करनी है फाइव पॉइंट वन की।
इसके एग्जाम्पल्स कवर करने हैं, कुछ एग्जाम्पल डिफरेंट भी हैं, तो अगर वो नहीं हो पाए तो मुझे व्हाट्सअप कर देना, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में वो कवर कर लेंगे हम। तो और प्लस में एन सी ई आर टी क्वेश्चन हैं, N C E R T exemplar question है, वो साथ के साथ आप कवर करते रहो, ठीक है। अगर आप पीछे रह जाओगे तो फिर पकड़ में नहीं आएंगे, तो आप है ना इसको साथ के साथ करते रहना, ज़्यादा स्पीडली भी नहीं करवा रहे, ज़्यादा स्लो भी नहीं हो रहा, हमारा सिलेबस ईजिली हो जाएगा, ठीक है। तो अभी हमारा थर्ड चैप्टर ये आराम से, मतलब फिफ्थ चैप्टर है, ये आपका तीन चैप्टर हो जाएंगे कवर, इसको कवर होते ही फिर हमें इन तीनों चैप्टर का एक टेस्ट बना लेंगे और फिर उसी के अकॉर्डिंग आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे, दे दिया करेंगे, हम ऑब्जेक्टिव टेस्ट बना लेंगे। तो अगर आपने लास्ट टेस्ट को अटैम्प्ट नहीं किया है तो वो टेस्ट भी आप अटैम्प्ट कर लेना। Okay, thank you very much.